Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं पूजा लूथरा और आज मैं आपको बताऊंगी गुड़ यानी jagary के फ़ायदे। दोस्तों, गुड़ में बहुत सारे विटामिन्स, आयरन और कैल्शियम होते हैं। ये हमें अनेक बीमारियों से बचाता है और उनका इलाज भी करता है। आइए जानते हैं गुड़ के फ़ायदे। गुड़ हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत स्ट्रांग बना देता है। गुड़ खाने को जल्दी पचाने के साथ साथ हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को भी बहुत स्ट्रांग बना देता है। मील्स के बाद अगर थोड़ा गुड़ खा लिया जाए तो कब्ज़, अपच, गैस आदि प्रॉब्लम्स की हमेशा के लिए छुट्टी हो जाती है। गुड़ में आयरन होने के कारण ये अनीमिया को ट्रीट करने में भी बहुत उपयोगी है। ये हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाने के साथ साथ ब्लड को प्यूरिफाई भी करता है और इम्यूनिटी लेवल को भी बढ़ाता है। आर्थराइटिस के पेशेंट्स गुड़ को पिघलाकर उसमें सौंठ का पाउडर भूनकर सुबह शाम खाएं तो जोड़ों का दर्द और सूजन दोनों चली जाएगी। एस्थमा पेशेंट्स गुड़ और सरसों का तेल 15-15 ग्राम मिलाकर खाएं तो खांसी से तुरंत राहत मिलती है और फेफड़े भी स्ट्रांग हो जाते हैं। अगर आपके सिर में डैंड्रफ हो गया है या आपके बाल गिर रहे हैं तो गुड़ में थोड़ा पानी मिलाकर उसे पिघला लें, फिर उसका लेप बालों और बालों की जड़ों में लगाएं, फिर आधे घंटे के बाद बाल धो दें। डैंड्रफ तो दूर होगा ही, साथ ही साथ बाल गिरना बंद हो जाएंगे और आपके बाल घने, लंबे और मुलायम हो जाएंगे। गुड़ में बहुत सारे मिनरल्स होते हैं। इसे इसे खाने से स्किन हमेशा हेल्दी और जवान रहती है, चेहरे पर रिंकल्स जल्दी नहीं आते और एक्ने और पिंपल्स भी दूर हो जाते हैं। पीरियड्स के दौरान महिलाओं को होने वाले पेट दर्द और क्रैम्प्स की प्रॉब्लम भी गुड़ खाने से दूर हो जाती है। आंवला पाउडर में पिघला हुआ गुड़ मिलाकर खाने से पुरुषों में स्पर्म की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों बढ़ती है और शरीर की कमजोरी भी दूर होती है। दोस्तों, आपको जानकर ये हैरानी होगी कि चीनी की जगह अगर डेली गुड़ खाया जाए तो वेट लूज करने में भी बहुत हेल्प मिलती है। गुड़ खाने से शरीर में वाटर रिटेंशन नहीं होता और हमारा मेटाबॉलिज्म रेट भी बढ़ता है और ये दोनों ही चीज़ें फिट और स्लिम रहने के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। गुड़ हमारे नर्वस सिस्टम को भी स्ट्रेंथन करता है। इसे खाने से हमारी मेमोरी बूस्ट होती है। गुड़ खाने से ब्लड प्रेशर भी हमेशा कंट्रोल में रहता है। सर्दियों में गुड़ खाने से ठंड नहीं लगती और गर्मी में गुड़ खाकर अगर ऊपर से पानी पी लिया जाए तो लू नहीं लगती। दोस्तों, अगर आपको हिचकी बार बार आ रही है तो गुड़ में सौंठ का पाउडर मिलाकर खा लीजिए, तुरंत लाभ मिलेगा।
गुड़ और तिल के लड्डू बनाकर खाने से फ्रीक्वेंट यूरिनेशन यानी बार बार पेशाब जाने की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। अगर आपकी स्किन काफ़ी ड्राई हो गई है तो 15 से 20 ग्राम गुड़ नहाने के पानी में डालकर नहाने से खुश्की दूर होती है और त्वचा की नमी फिर से लौट आती है। अगर आप अनिद्रा, इंसोम्निया या नींद ना आने की बीमारी से पीड़ित पीड़ित हैं तो थोड़ा सा गुड़ मलाई में मिलाकर खा लीजिए और ऊपर से पानी पी लीजिए, कुछ ही देर में नींद आ जाएगी। तो ये थे गुड़ के फ़ायदे। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अधिक health और ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए stay healthy, stay happy and make others happy too. Thank you.